दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप मार्केट में पता कर सकते हैं कि जो SELLERS हैं वो कमज़ोर हो रहे हैं। अगर SELLERS कमज़ोर हो रहे हैं, इस बात का आपको आइडिया मिल जाता है, तो ये चीज़ आपको बेनिफिट करेगा मल्टीपल फ्रंट से। सबसे पहले आप वहां पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करोगे। अगर आपको ये नहीं पता रहता तो बाई चांस वहां पे आप सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते थे और आप ट्रैप में फंस सकते थे। तो यहाँ पे आपको ट्रैप में फंसने से बचाएगा और आपको लॉसेस को अवॉइड करके देगा। एज ए रिजल्ट आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज हो जाएगा। और जब SELLERS कमजोर हो रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि मार्केट में दो ही लोग होते हैं, SELLERS या फिर बायर्स। तो बायर्स यहाँ पे मजबूत होते हुए दिखेंगे। अगर बायर्स वहाँ पे अपना STRENGTH गेन कर रहे हैं तो आप बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करके वहाँ पे ट्रेड लेके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट समझने के बाद आपको मल्टीपल फ्रंट से बेनिफिट मिलने वाला है। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि कब मार्केट में SELLERS कमजोर होते हुए हमें देखे जाएंगे। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका बजाज इलेक्ट्रिकल का चार्ट है और डेली चार्ट है। तो यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके लोगों के मन में डाउट रहता है, तो सबसे पहले ये डाउट क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो 5 मिनट ले सकते हो, आप चाहो तो 15 मिनट ले सकते हो, आप चाहो तो 1 आवर टाइम फ्रेम ले सकते हो। जो भी टाइम फ्रेम आपको सूटेबल लगता है वो टाइम फ्रेम आप ले सकते हो, उसके अकॉर्डिंग ये सारा काम आप कर सकते हो। तो टाइम फ्रेम में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। यहाँ पे हमने डेली टाइम फ्रेम इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा परफेक्ट क्लियर पिक्चर समझ में आता है और आपको समझने में आसानी होगी। बाकी इसका इंप्लीमेंटेशन आप किसी भी टाइम फ्रेम में जाके कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो SELLERS के वीकनेस का हम लोग आइडिया लगाते हैं वो डिफरेंट तरीके से, मल्टीपल तरीके से लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो मोस्ट पॉपुलर तरीका है जो कि आसानी से आप समझ सकते हैं, जिसके जरिए आप आसानी से SELLERS के STRENGTH और वीकनेस का आइडिया लगा सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या फाइंड करना है, सबसे पहले आपको फाइंड करना है सपोर्ट लेवल। जब आप सपोर्ट लेवल फाइंड कर लेंगे तो जो भी काम होगा सारा का सारा आपका सपोर्ट लेवल के करीब ही होगा, तभी हम उसको कंसीडर करेंगे। अगर सपोर्ट लेवल के ऊपर या फिर नीचे कोई काम हो रहा है तो फिर वो हमारे कंसिडरेशन में नहीं आएगा, हम उसको कंसीडर नहीं करेंगे। इस बात को आपको ध्यान देना है। अब दूसरा यहाँ पे क्या डालना है, दूसरा यहाँ पे देखना है कि कैंडल में क्या बनना चाहिए, लॉन्ग टेल, वो भी कहाँ पे, बॉटम में।
सबसे पहले सपोर्ट लेवल के पास कैंडल क्या फॉर्म करे, लॉन्ग टेल बॉटम में फॉर्म करे, तो ये क्या दिखाएगा, ये हमें दिखाएगा कि यहाँ पे जो SELLERS हैं वो कमजोर हो रहे हैं। और जब SELLERS कमजोर हो रहे हैं तो यहाँ पे हमें क्या नहीं करना है, यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ नहीं जाना है और यहाँ पे हम अपना बाइंग अपॉर्चुनिटी खोज के यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अगर बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलता है तो हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। ये कॉन्सेप्ट आपको समझ लेना है। तो सबसे पहले सपोर्ट लेवल और उसके पास लॉन्ग टेल वाला कैंडल, और लॉन्ग टेल कहाँ पे होना चाहिए, बॉटम में होना चाहिए। तो अब देखिए प्राइस आपका नीचे आया, यहाँ पे भी आपका एक सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन किया है और प्राइस आपका ऊपर गया। अब यहाँ से क्या हुआ, इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हैं प्राइस नीचे चला गया है। तो यहाँ पे हम इस सपोर्ट लेवल ब्रेक होने के बाद सेल साइड की तरफ जाएंगे, यहाँ पे SELLERS कमजोर नहीं हुए हैं। अब SELLERS कमजोर कहाँ पे हुए हैं, प्राइस आपका नीचे आया है और यहाँ पे आपका एक सपोर्ट लेवल बनाया है। अब जब सपोर्ट लेवल बना ही रहा था उसी टाइम पे क्या किया है, कैंडल ने long tail at the bottom बनाया है। यानी जैसे हमने देखा कि candle long tail at the bottom बनाया है, यहाँ से भी हमें काफी हद तक आइडिया मिल गया है कि क्या हो गया, जो SELLERS हैं वो कमजोर हो गए। अगर हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ नहीं जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एटलीस्ट यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ पोजीशंस नहीं लेना है। और यहाँ पे एट द सेम टाइम क्या हुआ, सपोर्ट लेवल का भी फॉर्मेशन हुआ है। तो हमारा मेन काम यहाँ पे नहीं होता, मेन काम सपोर्ट लेवल फॉर्म होने के बाद होगा। अब उसके बाद प्राइस यहाँ से ऊपर गया, हमारे कोई काम का नहीं है। फिर प्राइस जब सपोर्ट लेवल के करीब आया है तो यहाँ पे हमें देखना है कि कैंडल ने लॉन्ग टेल बनाया है कि नहीं बनाया, वो भी बॉटम में। अब यहाँ पे देखिए सपोर्ट लेवल करीब आया, कैंडल ने long tail at the bottom बनाया। अब ये हमें 100% कंफर्मेशन दे रहा है कि यहाँ पे क्या हो गया, जो SELLERS हैं वो काफी हद तक कमजोर हो गए हैं। अब जब SELLERS कमजोर हो गए तो क्या ये जो सपोर्ट लेवल है वो टूटेगा या नहीं टूटेगा, चांसेस कम है। सपोज that आप यहाँ पे लाइव एग्जांपल ले सकते हैं, आप किसी वॉल को तोड़ने जा रहे हैं और आपके पास स्ट्रेंथ बिल्कुल भी नहीं है, आप बहुत कमजोर हो चुके हैं, आपका सारा दम खत्म हो चुका है, तो क्या आप वो वॉल तोड़ पाएंगे? नहीं तोड़ पाएंगे। ऐसा ही काम यहाँ पे भी हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे आ रहा, SELLERS में स्ट्रेंथ है, लेकिन जैसे ही यहाँ पे पहुंचा है क्या हुआ, SELLERS का स्ट्रेंथ खत्म हो गया, SELLERS बहुत कमजोर हो गए। जब SELLERS कमजोर हुए तो ये सपोर्ट लेवल टूटने का चांसेस बहुत कम है, नहीं टूटेगा। तो यहाँ पे हम एटलीस्ट सबसे पहले क्या डिसीजन लेंगे कि हमें सेल साइड की तरफ नहीं जाना है, और जो लोग यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे वो यहाँ पे ट्रैप में फंस जाएंगे, और ट्रैप में फंसने का मतलब है कि आपको लॉस उठाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करें, लॉसेस को अवॉइड कर रहे हैं, और जब आप अपने ट्रेड से लॉसेस को अवॉइड करते हैं तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल फ्रंट से हमें प्रॉफिट मिल रहा है, हमारे ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज हो रहा है, हम ट्रैप से बच पा रहे हैं और हम सही डायरेक्शन में सही ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। अब इतना काम हो गया, अब यहीं पे छोड़ेंगे नहीं इसको। अब यहाँ पे हम देखेंगे कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रहा है या नहीं मिल रहा। इस कैंडल के हाई को मार्क करेंगे, जैसे ही इस कैंडल के हाई के ऊपर हमें क्लोजिंग दिखेगा और बायर्स में STRENGTH दिखेगा। जैसे हम इस लेवल के आसपास क्या कर सकते हैं, बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, पहला टारगेट प्राइस ये होगा, दूसरा टारगेट प्राइस ये होगा। इस तरीके से यहाँ पे आप आसानी से अपने टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं और आसानी से आप क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि पहला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना है और आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, long tail at the bottom बनना चाहिए सपोर्ट के करीब। तो यहाँ पे आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सारा कुछ सीखना है, जिसमें ये सारा पार्ट आते हैं, आपका चार्ट पैटर्न आते हैं, सारा कुछ आते हैं, तो उसके लिए हमने एक कोर्स डिजाइन किया है। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे हमने पूरा बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ बात किया है, आप उसके जरिए ये सारा कुछ सीख सकते हैं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। फिर आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं। तो आप हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करके जरूर कोर्स को देखिए, कोर्स पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं, लेकिन आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके हमारे कोर्स पे जरूर विजिट कीजिए। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और अब हम आते हैं दूसरे तरीके से कैसे हम SELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब दूसरा तरीका क्या है, यहाँ पे भी सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना है, सपोर्ट लेवल फाइंड करना। सपोर्ट लेवल फाइंड करना कंपलसरी है, जो भी तरीका है सब में हमें सपोर्ट लेवल फाइंड करना और यहीं पे एक्शन होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है कि टू और मोर कैंडल क्या बनना चाहिए, दो या दो से ज्यादा कैंडल आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन करे। तो ये भी हमें क्या इंडिकेशन देगा, ये भी हमें इंडिकेशन देगा कि जो SELLERS है वो यहाँ पे कमजोर हो गए हैं, और जब SELLERS कमजोर हो गए तो यहाँ पे सेल साइड की तरफ नहीं जाना, हमें क्या करना, बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजना। बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलता है तो हम यहाँ पे बाय साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। तो पहला पॉइंट क्या बताया था, पहला पॉइंट बताया था कि कैंडल्स में लॉन्ग टेल होना चाहिए बॉटम में, और दूसरा पॉइंट क्या है कि हमारा दो या दो से ज्यादा कैंडल सेम बॉटम का फॉर्मेशन करना चाहिए, वो भी कहाँ पे, सपोर्ट लेवल के करीब। चलिए अब हम इसको देखते हैं। अब देखिए प्राइस यहाँ पे आया, यहाँ पे एक आपका सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर प्राइस ऊपर गया, ये हमारे कोई काम का नहीं है। फिर प्राइस जब नीचे सपोर्ट लेवल के करीब आया है तो वहां पे क्या हुआ, वहां पे देख सकते हैं ये कैंडल, ये कैंडल और ये कैंडल, यानी यहाँ पे तीन कैंडल ने क्या काम किया है, आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया है। और ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये इंडिकेट कर रहा है कि इस लाइन के नीचे जो बायर है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, बायर्स अपना STRENGTH दिखा रहे हैं। और यहाँ पे आने के बाद जो SELLERS हैं वो कमजोर हो गए, वो अपना वीकनेस दिखा रहे हैं क्योंकि तीन कैंडल लगातार रेड बना है। तो यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आ रहे हैं, यानी लगातार तीन दिन SELLERS ने अपना पूरा दम लगाया इस लेवल को ब्रेक करने का, लेकिन इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाए। दैट मीन्स टू SELLERS में अब STRENGTH नहीं बच गया है। अब यहाँ पे बायर्स मजबूत दिख रहे हैं और बायर्स अगर आगे डोमिनेट करते हैं तो हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहला डिसीजन लेना है कि यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना और यहाँ पे हमें ट्रैप में नहीं फंसना है। तो यहाँ पे दूसरा तरीका से हम SELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई करें। अब उसके बाद दो या तीन जो भी कैंडल हो या फिर चार पांच जो भी कैंडल हो, उन सब में से जो भी हाई हो, यहाँ पे हाई बना, इसके ऊपर अगर प्राइस जाता है और बायर्स में अगर हमें STRENGTH दिखता है तो हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे। ये जो पॉइंट होगा ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम पहले टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो इसके लिए जा सकते हैं, सेकंड टारगेट प्राइस हम इसके लिए जा सकते हैं। पहला टारगेट प्राइस हिट हुआ है, सेकंड टारगेट प्राइस हमारा हिट नहीं हुआ है, तो एनी how यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, हम लॉस में नहीं रहेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे SELLERS के STRENGTH को यानी SELLERS के वीकनेस को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सेल नहीं करना, बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना, बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम तीसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। यहाँ पे हम एक और पॉपुलर तरीका फाइंड करते हैं जिसके जरिए हम क्या कर सकते हैं, SELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम किस तरीके से SELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। पहला पॉइंट क्या था कि आपका सपोर्ट लेवल को आइडेंटिफाई करना है। उसके बाद यहाँ पे जो हम आइडेंटिफाई करेंगे वो कैंडल के साइज पे आइडेंटिफाई करेंगे। सपोर्ट लेवल करीब आते आते कैंडल का साइज क्या होना चाहिए, कैंडल का साइज छोटा होता जाना चाहिए। अगर सपोर्ट लेवल करीब आते आते कैंडल का साइज स्मॉल हो रहा है, कैंडल का साइज छोटा हो रहा है, ये हमें क्या डिनोट करेगा, ये हमें सेम स्टोरी बताएगा कि SELLERS यहाँ पे कमजोर हो गए हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन तरीका बताया। सबसे पहला क्या है, कैंडल का साइज स्मॉल होना चाहिए। उससे पहले मैंने आपको क्या बताया था, लॉन्ग टेल बॉटम में बनना चाहिए। और इन सारे कंडीशंस में कैंडल कलर से हमें कोई मतलब नहीं है, चाहे कैंडल कलर आपका ग्रीन हो रेड हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जो कंडीशंस है वो सेटिस्फाई होना चाहिए। दूसरा क्या था, दूसरा था आपका सेम बॉटम। और जो तीसरा यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है कि कैंडल का साइज सपोर्ट लेवल करीब आते आते छोटा होना चाहिए। ये तीन क्राइटेरिया से आप आसानी से SELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम इस पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। देखिए प्राइस आपका नीचे आया, यहाँ पे क्या किया, आपका सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन किया और इसी को लेके हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करते हैं। अब वापस से सपोर्ट लेवल करीब काफी टाइम बाद आया है, तो हम इस पॉइंट पे फोकस करते हैं जहाँ पे ये सपोर्ट लेवल करीब आया है। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी के साथ ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर में ये डिस्ट्रीब्यूशन फेज बना है, इसके ऊपर भी हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है, आप यहाँ से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फिर प्राइस आपका नीचे जाना स्टार्ट किया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल, काफ़ी बिग रेड कैंडल है, यानी यहाँ पे जो SLERSELLERS हैं वो काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग हैं और बिग रेड कैंडल बनते जा रहा। लेकिन जैसे सपोर्ट के करीब आया, देख सकते हैं कैंडल का जो साइज है वो ग्रेजुअली आपका छोटा होते जा रहा है। अब यहाँ पे आपका प्राइस एक लेवल करीब जाके रुक गया और कैंडल का साइज भी छोटा हो गया, रेड कैंडल का साइज छोटा हो गया। मतलब ये भी क्या दिखा रहा है, ये भी दिखा रहा है कि जो SLERSELLERS हैं उनका STRENGTH खत्म हो गया, अब SLERSELLERS यहाँ पे बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए। और वही स्टोरी है कि जब SLERSELLERS कमज़ोर हो गए, ये जो हमारा सपोर्ट लेवल है, क्या ये सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर पाएगा, क्या ये जो वॉल बना है उसको ब्रेक कर पाएगा? आंसर है नहीं ब्रेक कर पाएगा। मतलब यहाँ पे हमें वापस से सेम स्टोरी रिपीट करना है, सेल साइड की तरफ जाके ट्रैप में नहीं फंसना, नुकसान नहीं करना है। यहाँ पे हमें क्या करना है, बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की कोशिश करना है। बाइंग अपॉर्चुनिटी कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पे देखिए आपका एक पैटर्न बना लिया, यानी मल्टीपल कैंडल ने आपका एक रेंज के बीच में मूव दिया है, तो जैसे इसके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे निकला तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम पहले अगर हम बात करें तो इस टारगेट प्राइस के लिए, उसके बाद हम दूसरा इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। पहला टारगेट प्राइस हिट हुआ, दूसरा टारगेट प्राइस से पहले नीचे आ गया, तो हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए या फिर कैंडल के STRENGTH के जरिए यहाँ पे भी हम आसानी से प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। तो इस तरीके से आप SLERSELLERS के वीकनेस को आइडेंटिफाई करके आप काफ़ी हद तक क्या कर सकते हैं, मार्केट के रिवर्सल को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी कब प्राइस आपका रिवर्स लेने वाला वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ट्रैप से बच सकते हैं, लॉसेस को अवॉइड कर सकते हैं और आप अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपको समझ में आ गया होगा। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट है, लेकिन मैंने आपको सिंपल तरीके से बताया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो हम आगे और भी आपके लिए लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।